आनियम लेना शमी के ब्रच्च की पत्ति जिसे ये बेलपत्तर होता है शिव को और गणेश को बेलपत्तर शमी पत्तर समर्पित होता है आपको कथा में बंडन किया था 33 कोटी देवताओं को भले बिल पत्र नहीं चड़ेगा पर 33 कोटी देवताओं को शमी पत्र चड़ता है और उसमें एक गणेजी महराज और एक बाबा भोले ना इन दोनों को शमी समर्पित होता है शमी पत्र समर्पित होता है महराज कथा में पहले भी बंडन किया आज फिर आपको यह शिवलिंग है समझ लेना बहुत अच्छे से जो आपको करना है रिद्धी सिद्धी पाने के लिए संपदा को बढ़ाने के लिए यह शिवलिंग है फिक है यह गोल जला धारी है यह चरण से जल नीचे गिरता है शंकर जी का पूरा परिवार शिवलिंग के आसपास में है शंकर जी की पाँच लड़किया जो उपर से जल नीचे गिरा रही है जया, विशहरा, शामरीबारी, दोतली और देव ये शंकर जी की पाँच लड़किया जिनका नाम लेकर सोने से रत्री में नीद अच्छी आती है एक एक बून जो उपर से गिरा रही है ये शिव की पाँच बेटी जहां से जल नीचे गिरता है शिवलिंग का जो जल नीचे जाता है उसके राइट भाग में गनेजी का स्थान लेप्ट भाग में कार्ती के का स्थान बीच में संकर जी की सबसे छोटी लड़की अशुक सु पदा की कमी पड़ती हो बिमारियां जादा फेल रही हो बहुत कश्त हो महाराज बहुत ज्यादा दुखी हो महाराज कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो तो शमी पत्र शमी की पत्ती जहां गनेजी का स्थान है वहां पर पांच शमी पत्र पांच समर्पित करें और शंकर जी के उपर तीन शमी पत्र समर्पित करें, बहुत ध्यान देना, पाँच शमी पत्र जहां गणेजी का स्थान है शिवलिंग में वहां समर्पित करें, तीन शमी पत्र शिवलिंग के उपर समर्पित करें, एक शमी पत्र शंकर जी की चोखट पर लेफ्ट भाग में जाते समय आपका उल्टा हाथ जब मंदिर से निकलो तो उल्टे हाथ पर लिफ्ट भाग में शंकर जी की चोखट पर समरपित करें एक शमीपत और महराज गी का दिया जहां लिफ्ट भाग में आपने शमीपत रखा है मंदिर में ना दिया लगा कर बाहर की और जहां शमीपत रखा है उसके ठीक साइड में एक घी का दिया लगा दीजिए केवल गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक गणेश पुरानकती है भगवान गणेश जी का मोर्द्वज का मयूर्द्वज गणेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चड़ा देता है उसके घर से कभी रिद्धि सिद्धी नहीं जाती बेभव प्रतिष्था नहीं जाती करकर देखना अगले साल तक आपका ब्यवपार कितना चलता है हमको बताना जरूर करके देखो एगला गणेश पुरान का शिव महापुरान का ये प्रसंद करिए जीवन में उतारी है चतूर् शीतर गणेश जी का मूरिस्थान आपको गणेश जी की मूर्ती पर चड़ाने का नहीं बोल रहा है क्योंकि गणेश जी की आप प्रतिष्था करोगे तो वो टेंप्रेरी है दस दिन के लिए कर दिया फिर बापी दिसर्जन कर दिया पर जहां शंकर मंदिर में बेट गए श्थापित हो गया महां ना जाने कितने समय से शंकर की अरागना हो रही है वहां गणेश जी सदा बिराजमान है सदा अरागन और देखो यह दस दिन में अगर आपने शमी पत्र बिलकुल मन से समर्पित करा है ना तो मेरा विश्वास कहता है शिव महापुरान का मेरे बावा विश्वनात की कृपा कहती है मेरा मन कहता है दस दिन के अंदर आप शमी चड़ाएंगे ना तो कुछ ना कुछ अच्छी ख़बर जरूर मिलेगी यह पकार पर हमें बताना जरूर वाटसप पर हो मेंसे जरूर करना कि क्या फायदा हुआ आपको दस दिन के अं